नमस्ते कार और आज हम कड़े हैं एक इंडियन स्पोर्ट्स कार के सामने जिसका नाम है डीसी अवंती 2012 में लॉंच हुई थी और ये फर्स डेनरेशन ही आप देख रहे हैं एक ही मॉडल आथा है पेट्रोल में जिसकी कीमत है 40 लाक रुपीज डीसी डिजाइन के फाउंडर मिस्टर दिलप छाबेड़या ने डिजाइन की है अवंती पूने में असेमली होती है अवंती की 1962 की स्टूट बेकर अवंती से इसकार का नाम लिया गया है वैसे अवंती वर्ट का मतलब होता है आगे बढ़ना और ये हैं बाई हेलोजन प्रोजेक्टर हेड्लैम्स बाई जनोन हेड्लैम्स का भी अप्शन है 4.5 मिटर लेंथ है 1.2 मिटर हाइट है 170 mm ग्राउंड क्लियरंस है और 1580 kg ग्रॉस वेट है कार के बीच में है एंजन और रियर वील ड्राइव है अवंती और ये हैं 20 इंच के अलोई वील्स एक और डिजाइन का भी ऑप्शन है आगे पीछे डिस्ट ब्रेक मिलेंगे इंडिया की सबसे फेमस X-Series और कार मॉडिफिकेशन कंपनीज में से एक है DC डिजाइन Aston Martin, BMW, General Motors, Mahindra, Renault और Bollywood को भी डिजाइन सर्वसेस प्रोवाइड कर चुकी है DC डिजाइन एरक्राफ्ट के इंटिरियर्स और बसेस भी रिडिजाइन करती है DC डिजाइन कुछी उनिट्स बची है वंती की उनकी सेल होने के बाद नई TCA मार्केट में आएगी ये रेड कलर आप देख रहे हैं वाइट, सिल्वर, मैट और कस्टम कलर्स के भी आप्शन है कार का फ्रेम कंपोजेट हाई स्टील से बना है और बॉडी कारबन फाइबर से इससे कार स्टॉंग है और हलकी भी डबल विश्बोन सस्पेंशन से हैं सेफटी के अंदर सेंटर लॉकिंग, ABS, EBD, 3-point seatbelts, pre-tensioner के साथ, side impact bars, reverse camera और roll cage design मिलेगा ये स्टैंडर मॉडल आप देख रहे हैं उसके बाद कई सारे options हैं, x-rays हैं जो आप कार में पैसे देके लगवा सकते हैं और ऐसा दिखता है driver side door का look tinted glasses मिलेंगे नीचे speakers है और power window के controls है scuff plate का भी option है और ये है 4-way manually adjustable seats ये black fox leather upholstery आप देख रहे हैं, grey, brown, red और alcantara का भी option है और ये है dashboard, red finish दी गई है, AC winds और बीच में AC winds और pedals और ये है fuel lid और पीछे के cover खोलने के लिए पीछे के cover खोलते हैं और देखते हैं 2000cc engine और ये है Renault का 2000cc inline 4 cylinder turbocharged petrol engine 250 bhp power है, 340 nm torque है, 200 km per hour की limited top speed है 0-200 की speed पकड़ेगी 6 seconds में 10 का average मिलेगा 55-liter के fuel tank से रेना का 2-liter engine है आईए अंदर चलते हैं ये है hand brake और पीछे भी थोड़ी बाव space दी गई है यहाँ पर ये hand brake ये है 6-speed manual transmission और ये charging port दिया गया है यहाँ पर ये है automatic AC infotainment आपको option में लगवाना पड़ेगा 2 AC vents मिलेंगे और ये glow box में थोड़ी सी space दी गई है और ये reading lights मिलेंगी और ये है 3-spoke electronic power steering ये wiper के controls है और ये light के controls push start button का भी option है और ये है instrument cluster बीच में TFT multi information display मिलेगा और ये front का bonnet खोल कर देखते हैं तो यहाँ पर fence है बैटरी लगी है fully black finish मिल रही है आई अब car को on करते हैं और engine sound सुनते हैं आई प्दूर्स प्थल्ट जड़ 3 कि प्थल्ट प्थल्ट अज़ अज़ एइ अज़ वढ स्पोर्ट यून्ड एग्जास्ट का भी ऑप्शन है उससे साउंड और शांदार हो जाएगी और यह है टी एफटी मल्टी इंफरमेशन डिस्प्ले बीच में यह ओन हो चुका है अभी और यह एसी का डिस्प्ले है और यह है फुली लोड़ेट अवन्ती यहां पर टी एफटी डिजिटल इंस्ट्रुमेंट डिस्प्ले में लेगा साइड में यहां से कंट्रोल कर सकते हैं आप और यह यहां पर एसी का डिस्प्ले भी काफी चेंज रहे और इन्फोटेन्मेंट एपल कार प्ले और नविगेशन के साथ और यहां पर सीट्स की भी अपॉल्स्ट्री चेंज है तो यह सब आप अप्शन्स में लगवा सकते है और यह एंजिन स्टार्ट स्टाप बटन भी है इसमें और यह बाइजन ओन हेड्लैंप्स तो कैसी लगे आपको डीसी अवंती हमें कमेंट्स में बताईए थैंक्यू